हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे डोसा वह भी रोटी के तवे पे तो तवे को हमने धूल लगा दिया गैस को अन किया है वह भी हाई फ्लेम पे रखा है एक बार हमको हाई फ्लेम पर रखके उसको थंड़ा करना है तवे को और फिस लोग फ्लेम कर देना है उसके बाद हम बैटर बैटर फेलाने के बाद हम लोग को उसकी पर थोड़ा सा ओईल ला लेंगे आप जो भी आप संफ्लावर डालेंगे अच्छा रहेगा रिफाइन ऑईल वाकि दूसरा ओईल मत यूज़ कीजिए उसमें स्मेल वगरा रहता है तो डोसे में स्मेल आ सकता है तो हमने एक इसकी जो फ्लेम है उसको मीडियम करके तविक पर दोसे को पकने देंगे तो डोसा हमारा पक रहा है दोसे को हमको मीडियम फ्लेम पर पकाना है ज्यदा फास पर नहीं पकाना है अगर नहीं तो हमारा रोसा जल जाएगा मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे तो हमारा डोसा भी पूटने लग गया था मैंने उसको पलट दिया है देखो हमारा डुसा बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी और बना है दोसा पकने के बाद में दोनों तरफ से पका लेती हूं कि मेरे घर में सब बहुत है कि नहीं कच्छा लगता है उन लोगो को दोनों साइड से पका लो उनको अच्छो लोग हमारा डुसा रेडी हो गया है उसको हम लोग सर्व करेंगे मेरा बेटे को मैं सर्व कर रही है कोकोनट चटनी और रेड टमाटर की चटनी है तो ओके बाई-बाई डुसा